तो दोस्तों, ट्रेडिंग में पैसा बनाने के लिए करनी पड़ेगी technical analysis. अब technical analysis में तो होता है बहुत कुछ, जैसे कि candlestick pattern, chart pattern and option chain. तो मार्केट में चार्ट पर कई तरह के CANDLESTICK pattern बनते हैं एंड chart pattern बनते हैं, जैसे कि double bottom, double top, triple bottom, triple top, rectangle कई बार चार्ट पर बनते हैं। उनमें से एक chart pattern है ट्रिपल बॉटम, जिसकी हम अभी बात करने वाले हैं इस वीडियो में, जिसकी इमेज स्क्रीन पर है एंड इसका support, resistance, stop loss and entry को समझते हैं। सपोज जैसे आपने निफ्टी का चार्ट ओपन किया और वहां से अपने चार्ट को देखा तो डाउन ट्रेंड में चार्ट आपको दिखा, यानी मार्केट नीचे की तरफ मूव कर रही है एंड डाउन ट्रेंड में एक सपोर्ट प्राइस तक CANDLESTICK बना और अपना एक सपोर्ट प्राइस बनाया एंड अगेन एक रेजिस्टेंस ऊपर की तरफ बनाया एंड वापस से अपने सेकेंड सपोर्ट प्राइस तक आया, जो कि फर्स्ट वाले के इक्वल ही। प्राइस ने सेकेंड सपोर्ट बनाया एंड वापस से सेकेंड रेजिस्टेंस तक ही गया। जब यहाँ से रेजिस्टेंस मिला तो प्राइस अपने थर्ड सपोर्ट तक आया। प्राइस ने अपने तीन सपोर्ट बनाए, first, second, third and again up trend में मूव हुआ और अपने रेजिस्टेंस प्राइस को ब्रेक किया। तो यहाँ पर आप प्लॉट कर देते हैं ट्रेंड लाइन, इससे कि आप आइडेंटिफाई करते हैं कि डबल बॉटम बन रहा है या triple bottom बन रहा है। जब आपको कंफर्म हुआ कि triple bottom chart pattern बन रहा है, तब आपके ट्रेंड रिवर्सल होने के चांस बढ़ जाते हैं, मतलब कि अब मार्केट ऊपर जाएगी, अब यहाँ से हम अपना प्रॉफिट बना सकते हैं। तो अब आपको कंफर्मेशन के बाद ट्रेड लेनी है एंड यहाँ पर अपना Stop Loss रखना है। विदाउट Stop Loss ट्रेड नहीं लेनी है। प्राइस रीटेस्ट के लिए नीचे आ सकता है। फिलहाल मैं भी ऑप्शन बाइंग करता हूँ, लेकिन विदाउट Stop Loss के ट्रेड नहीं लेता। जब आप Stop Loss लगाते हो तब आपको अपना लॉस पता होता है एंड आपको टारगेट भी पता होता है। अगर आपके टारगेट के पास प्राइस पहुंच जाता है तब आप उसको ट्रेल कर सकते हैं और अपना प्रॉफिट ज़्यादा पॉइंट्स का कर सकते हैं। तो ट्रिपल बॉटम कौन सा chart pattern होता है? Bullish trend chart pattern. ये जितने भी chart pattern है एंड CANDLESTICK pattern है बनते हैं मार्केट में और हर रोज़ आपको चार्ट पर दिखाई भी देते हैं। तो I hope कि आप लोगों को triple bottom chart pattern समझ में आया होगा। तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को subscribe कर देना एंड बेल आइकन को प्रेस कर लेना और वीडियो को शेयर।